मैं तुम्हारी दुविधा जानता हूं, लेकिन बिना किसी डर, दुख या आत्मग्लानि के आगे बढ़ो और अपनी नियति स्वीकार करो। ये याद रखो कि कुछ भी अकारण नहीं होता है।
सोराब जी आइए, यही है mere sai.
सोराब जी, संतान की बीमारी किसी को भी डर और आशंकाओं से घेर सकती है।
तुमने इन्हें याजदीन के बारे में कब बताया?
मैंने कब बताया सोराब जी? मैं तो आपके साथ ही आ रहा हूं। साईं के दर्शन किए हुए तो मुझे कई साल बीत चुके हैं।
कई साल बीत चुके हैं तो इन्हें राधिका की शादी के बारे में कैसे पता? ये तो आपके भक्त है, लेकिन मेरी याजदीन के बारे में आपको कैसे पता? आप तो मुझे जानते भी नहीं।
पर मैं जानती हूँ इन्हें पप्पा, ये भी जानते हैं। यही तो वो दोस्त है जिनसे मैं shirdi आकर मिलना चाहती थी।
लेकिन तुम इनसे कहाँ मिली?
अच्छा लगा तुमने मुझे अपना दोस्त माना, वरना लोगों की तो उम्र गुजर जाती है रिश्ता बनाने में। तुमने बहुत जल्द अपनाया मुझे।
अगर आप सब कुछ जानते ही हैं साईं, तो कोई इलाज बता दीजिए। यासदीन को इस हालत में अब और नहीं देख सकती मैं।
मालिक सब पर मेहर करता है, आप चिंता मत कीजिए। ये लीजिए।
रोज रात को इनमें से एक शीशी का घोल पानी में मिलाकर इसे पिलाना है। 18 दिन तक आपको ये करना है और तब तक आप सब shirdi में ही रहेंगे।
18 दिन, 18 दिन तो बहुत ज्यादा है। दुकान को भी तो देखना है, और इस इलाज से याजदीन ठीक होगी इसका भी तो कोई भरोसा नहीं।
एक बार आजमा लीजिए सोहराब जी।
पापा, क्या आप मेरे लिए भी नहीं रुक सकते? अगर इन 18 दिनों में मैं ठीक हो जाती हूँ तो क्या आप ये 18 दिन मुझे नहीं दे सकते?
याजदीन, तेरे लिए तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ। 18 दिन ना दिए तेरे लिए।
प्रणाम साईं।
राम जी भला करें।
साईं, आपने जो मेहमानों के रहने की व्यवस्था करने के लिए कहा था वो हो गई है।
सोराब जी, आप इनके साथ जाइए, आपके रहने की व्यवस्था हो गई है।
देखा सोहराब जी, साईं को पहले से पता था कि आप आने वाले हैं, इसलिए उन्होंने आपके लिए पहले से व्यवस्था कर रखी है।
याजदीन थक गई होगी, उसे आराम की जरूरत है। चलता हूं। चल बेटा, चलो।
साईं, सोहराब जी को आप पे भरोसा नहीं है, लेकिन बच्ची की खातिर मैं उन्हें यहां लेकर आया हूं। यासदीन ठीक तो हो जाएगी ना?
नीलकंठ, दवा का अपना असर होता है और विश्वास का अपना असर। अगर मन में विश्वास होगा तो सब ठीक होगा, बाकी अल्लाह मालिक।
शांत हो जाओ, बच्चा नासमझ है, गलती हो जाती है। अगर तुम्हारा किसी भी प्रकार से अनादर हुआ है तो उसकी ओर से मैं माफी मांगता हूं।
ये कोई दवा तो लग नहीं रही है। ऐसा मालूम पड़ता है जैसे गंदा पानी भर दिया हो किसी ने। ये मैं अपनी बेटी को तो नहीं पिला सकता हूं, कहीं वो बीमार पड़ गई तो?
या अल्लाह, जिस चीज की जरूरत नहीं है वो क्यों दे रहा है इसे?
आप इतनी रात को यहाँ क्या कर रहे हैं?
हमारे लिए न वक्त की अहमियत है न जगह की। बस हम तो हर वक्त अपने मौला के तसव्वुर में खोए रहते हैं, जगह जगह उन्हें तलाशते रहते हैं, पुकारते रहते हैं। या मेरे मौला सब पर रहम कर, सबको अपनी पनाहों में ले, सबके गुनाह माफ कर मेरे मौला। लेकिन तुम इस वक्त यहां क्या कर रहे हो?
पानी दिया था किसी ने दवा बोलकर, पर ये तो खराब पानी है, इसलिए इसे फेंक रहा था।
यह अच्छा है या खराब है इसका पता तो तब चलेगा ना जब ये आजमा कर देखा जाए। आधे अधूरे मन से मंदिर की सीढ़ियां चढ़ने से ईश्वर नहीं मिलता है, खुद को समर्पित करना पड़ता है पूरी तरह से। या मेरे मौला सब पर रहम कर, सब पर अपनी दुआ कर, सबको अपने पनाहों में ले, सबके गुनाह माफ कर।
यही तो वो दोस्त है जिनसे मैं shirdi आकर मिलना चाहती थी।
इस इलाज से याजदीन ठीक होगी इसका भी तो कोई भरोसा नहीं।
एक बार आजमा लीजिए ज़ोराब जी।
इतने लोग अंधविश्वास करते हैं साई पर, इसलिए मुझे भी करना जरूरी है या मुझे एक बार सबकी बात मानकर आजमाना चाहिए? जैसे अभी उस फकीर ने कहा, नुकसान तो कुछ भी नहीं है। नहीं, मैं sai baba पे यकीन करके अपनी याजदीन की जान खतरे में नहीं डालना चाहता हूं। पता नहीं किस चीज का घोल बना के दे दिया, प्लेग भी फैला है।
ये मेरे राम जी की देन है, मैं इसे जाया नहीं होने दे सकता हूं। राम जी भला करें।
अच्छा हुआ मैं वैद्य की दवा साथ लाया था। इसे इन शीशियों में भर के याजदीन को दूंगा। इनसे फायदा नहीं हुआ तो कोई नहीं, नुकसान तो नहीं होगा।
हे खंडोबा, 2 दिन बाद श्रीपद और राधिका का विवाह है। सबसे पहले निमंत्रण आपको। आपके आशीर्वाद के बिना ये विवाह संपन्न ही नहीं हो सकता। आप जरूर पधारिएगा। भगवान को निमंत्रण के अक्षर देने की रस्म पूरी हो चुकी है। अब मैं खंडोबा के अभिषेक की तैयारी शुरू करता हूँ।
जी।
राधिका अब भी इतनी परेशान क्यों लग रही है? कहीं वो सच बोलने की बेवकूफी तो नहीं करना चाहती है? तुम जानते हो ना उसका परिणाम क्या होगा? उस परिणाम का जो असर मेरे बेटियों के भविष्य पर पड़ेगा, समझ लो मेरी अकाल मृत्यु का कारण होगा वो।
आप चिंता मत कीजिए भाऊ, वैसे भी शादी में सिर्फ 2 ही दिन बचे हुए हैं, उसे मौका ही नहीं मिलेगा।
उसे मौका ना मिले ये मैं सुनिश्चित करूंगा।
प्रणाम साईं।
प्रणाम साईं।
राम जी भला करें।
श्रीपाद, राधिका, तुम दोनों एक काम करो, जब तक तुम्हारे आई बाबा खंडोबा जी का अभिषेक करते हैं, तुम दोनों शनि मंदिर जाकर उनके भी दर्शन कराओ।
लेकिन जल्दी क्या है? अभिषेक के बाद सब एक साथ चलेंगे, हमें भी दर्शन हो जाएंगे।
साईं ने कहा है तो कुछ सोच समझ कर ही कहा होगा। हम शिरडी वाले साईं की बात को कभी नहीं टालते हैं। जाने दीजिए दोनों को, ज्यादा दूर भी नहीं है। जाओ बच्चों, दर्शन करके आओ।
ये नीलकंठ नहीं समझता है, बेवकूफ, रोका भी नहीं। अगर इस लड़की ने अपनी शिक्षा के बारे में सच बोल दिया तो हो गया फिर तो।
मुर्गे को लगता है कि अगर वो बांग नहीं देगा तो सवेरा नहीं होगा। पुरानी कहावत है।
ये साई ऐसा क्यों बोल रहा था? कहीं इसका इशारा मेरी तरफ तो नहीं था?
ये रास्ता हमारे खेतों की ओर जाता है। वो हमारे गांव का कुआं है। वहां पास में बेर का पेड़ है। बचपन में हम हर दिन उस पर चढ़कर बेर खाते रहते थे। बचपन से ही मुझे खेती का बहुत शौक था। बाकी बच्चे पाठशाला जाते थे और मैं खेतों में। यहाँ पास में अस्पताल भी है।
मैं जानती हूँ आपने मुझे यहाँ क्यों भेजा है साईं, ताकि मैं श्रीपाद को सच बता सकूं। लेकिन ये तो बोलने का मौका ही नहीं दे रहे, खुद ही बोले जा रहे हैं।
लो, आ गया शनि मंदिर।
कब से मैं ही बोले जा रहा हूँ, तुम भी तो कुछ कहो अपने बारे में। देखो, यही मौका है शादी से पहले बात करने का। इसके बाद तो सीधे शादी होने के बाद ही बात कर पाएंगे। बताओ कुछ अपने बारे में।
सच कहने का समय आ गया है।
एक बात है जो मैं आपसे कहना चाहती हूँ।
राधिका, जल्दी करो बेटी, वहां पे सब इंतजार कर रहे हैं।
काका आप यहाँ?
मैंने सोचा मैं भी लगे आज शनिदेव के दर्शन कर लूं, और फिर चिंता भी तो हो रही थी तुम्हारी।
आप दर्शन कर लीजिए, हम यहीं पे हैं।
दर्शन तो बाहर से ही हो गए, चलो साथ चलते।
जी काका।
राम जी भला करें। राधिका, shraddha aur saburi।
राम जी जो भी करते हैं वो भले के लिए ही होता है।
बाबा, मुझसे ये नहीं होगा। मैं उन्हें धोखा नहीं दे सकती बाबा।
राधिका, तुझे ये राज राज ही रखना होगा। मैं जानती हूँ ये सब गलत है, लेकिन क्या करें, हम मजबूर हैं। अगर उन्हें सच का पता चल गया तो ना सिर्फ हमें जेठ जी का प्रकोप झेलना होगा, बल्कि साथ ही साथ तेरी बसी बसाई गृहस्थी में भी बिना बात के क्लेश होंगे।
लेकिन आई, मैं इतनी बड़ी बात कैसे छुपा सकती हूँ?
बेटी, अब सच बोलने का वक्त निकल चुका है। अब तो इसी झूठ को अपना सच मान ले और भूल जा कि पढ़ाई लिखाई से कभी तेरा कोई नाता भी था। मैं तो हमेशा चाहता था कि तू पढ़े, इसीलिए तुझे कभी रोका नहीं। मैंने तेरी खुशी के लिए हमेशा तुझे प्रोत्साहित किया है। आज भी जो कह रहा हूं तेरी खुशी के लिए है बेटी।
लेकिन बाबा, झूठ की नींव पर बनाया गया रिश्ता कभी मजबूत नहीं हो सकता।
साई भी तो इस शादी में आए ना। अगर इस शादी का परिणाम बुरा होता तो क्या वो ऐसा होने देते? और उन्होंने आशीर्वाद भी तो यही दिया है कि shraddha aur saburi रख, सब ठीक हो जाएगा।
ओ सबक सबूरी के ही जिसने सिखाए, उसी की परीक्षा के ये पल हैं आज आए। बदरा बुराई के ये जितने भी छाए, साईं मेरे अच्छाई का जल बरसाए। कष्ट जो अपार साईं हंस के उठाए, मन में साई के क्या है कौन जान पाए। ओम साई ओम।
साई, कितना प्यारा चित्र बनाया आपने सरस्वती माँ का।
रागिनी, हम कौन है मां सरस्वती को बनाने वाले? सरस्वती मां तो स्वयं हमें बनाती हैं। उनके आने का समय, उनके आने का तरीका सब उनकी मर्जी पर निर्भर करता है। और कोई चाहे लाख कोशिश कर ले, जब मां सरस्वती को आना होता है तो उन्हें कोई नहीं रोक सकता। जैसे आज शिरडी में मां सरस्वती आई हैं।
मम्मी, राधिका दीदी दुल्हन बनकर कितनी अच्छी लग रही थी।
हाँ हाँ
और शिरडी के लोग भी कितने अच्छे हैं।
हाँ याजदीन, ऐसा लगा ही नहीं कि हम यहाँ मेहमान हों। सब लोग कितने अच्छे से मिलते हैं। चल अब सो जा, थक गई होगी।
सो गई
हाँ
शिरीन?
हाँ,
यहाँ आओ, हम कल ही वापस बंबई जाएंगे, सामान बांध लो।
कल ही? लेकिन साईं ने तो 18 दिन रुकने को कहा था, अभी तो एक हफ्ता भी नहीं हुआ। एक बार साईं से मिलकर बात कर लेते तो।
नहीं शिरीन, मैंने एक बार तुम्हारी बात मान ली और साई से मिला, लेकिन कुछ नहीं हुआ। अब तुम मेरी बात मान लो और वापस चलो। उस फकीर की दी हुई दवा से कुछ नहीं होने वाला, और जब कोई फायदा नहीं तो रुकने का क्या मतलब?
इतनी जल्दी उम्मीद क्यों हार रहे हैं हम?
उम्मीद हार नहीं रहा हूं, उम्मीद टूटने से बचा रहा हूं। और मैं इस बार किसी की नहीं सुनूंगा। हम कल ही वापस जाएंगे और शिरडी वापस कभी नहीं आएंगे। मैंने सोच लिया है कि हम याजदीन के इलाज के लिए उसे लंदन ले जाएंगे, चाहे उसके लिए मुझे सब कुछ बेचना ही क्यों ना पड़ जाए, लेकिन मैं याजदीन का इलाज अच्छे डॉक्टर से ही करवाऊंगा।
मुझे साईं बाबा से दूर नहीं जाना है।
आओ बहू, गृह प्रवेश करो।
सुखी रहो।
सुखी रहो।
हमारे परिवार और हमारे घर में तुम्हारा स्वागत है बहू। अब से हम एक परिवार हैं। और आज से तो शिरडी वासी हो गई।
विश्वास रखो, राम जी जो करते हैं भले के लिए ही होता है।
वहीनी, भाकरी मैं बना दूं?
मैंने कहा ना बैठी रहो, आज ही तो गृह प्रवेश हुआ है। आज तुम सिर्फ और सिर्फ आराम करो। हाँ, पर कल से काम करना होगा, क्योंकि मैं उन बड़ी बहुओं में से नहीं हूँ जो खुद काम करती रहे और छोटी बहू को आराम करने दे। अब तुम्हें खाने में कड़ी पसंद है ना, इसीलिए मैंने बनाई है।
वहीनी, आपने क्यों तकलीफ की? आप भी तो थक गई होंगी शादी का इतना सारा काम करके।
कोई नहीं, आज मैंने तेरे लिए कुछ बनाया है, कल तू मेरे लिए कुछ बना देना, ठीक है?
वैसे बंबई का रहन सहन यहाँ से बिल्कुल अलग होगा ना?
हाँ, अलग तो है, लेकिन हमारे परिवार के लोग कभी बंबई के रंग में रंगे ही नहीं। शरीर चाहे कितना भी बंबई में रहा, लेकिन हमारी आत्मा, हमारा मन हमेशा शिरडी में ही था, साईं की भक्ति में। इसलिए शिरडी आकर भी ऐसा लग रहा है जैसे मैं घर में ही हूँ।
इसे तो शहर में कभी भी अपनी जगह समझ ही नहीं आई होगी, क्योंकि वहां तो हर कोई मैट्रिक पास होता है और ये ठहरी अनपढ़। इसी कारण इसे गांव में अच्छा लग रहा है। पर अच्छा ही है, काम काज में कुत कुत तो नहीं करेगी। एक बात कहूँ, जब से मुझे पता चला है कि तुम बंबई से हो और फिर भी बिल्कुल पढ़ी लिखी नहीं हो, मुझे तो बड़ी हैरत हुई। तुम्हें कोई दिलचस्पी नहीं थी क्या पढ़ाई में?
अगर तुमने किसी को भी सच बताया तो मेरी बेटियों की शादियों में विघ्न आ सकता है, और वो देखने से पहले मैं अन्न जल त्याग करके अपनी जान दे दूंगा।
काकी काकी मेरे साथ खेलो ना।
कोई खेल वेल नहीं, रात हो गई है, जाओ जाकर पढ़ाई करो, फिर खाना खाकर जल्दी सो जाना, कल पाठशाला जाना है।
नहीं, मुझे कल फिर से नानी के यहाँ जाना है।
मैं तो तंग आ गई हूँ इस लड़के से, पता नहीं पढ़ाई के नाम से इतनी क्यों चिढ़ है इसे। पाठशाला जाने को कहो तो ऐसा रोता है जैसे काला पानी जाने के लिए कह दिया हो। इसीलिए अपने नानी के घर चला जाता है बार बार। भाऊजी की शादी थी इसीलिए आया है, अब देखो फिर से जिद शुरू कर दी।
बलवंत, इधर आओ। मैं आज ही तो आई हूँ ना, मेरे लिए कुछ दिन नहीं रुकोगे?
रुक तो जाऊंगा लेकिन पाठशाला नहीं जाऊंगा।
क्यों, पाठशाला अच्छी नहीं है?
मुझे पढ़ाई बेकार लगती है।
लेकिन बलवंत, पढ़ोगे नहीं तो आगे बहुत परेशानी होगी।
काकी आई भी हमेशा ये कहती रहती है, लेकिन मुझे नहीं पढ़ना मतलब नहीं पढ़ना।
अच्छा ये बताओ, कसरत करते हो?
हाँ, काका कभी कभी जबरदस्ती करा देते हैं।
वो तो रोज करने को कहते हैं, लेकिन मैं नहीं करता, बदन दुख जाता है।
काका तो तुमसे बहुत प्यार करते हैं ना, फिर तुमसे कसरत करवाकर तुम्हें दर्द क्यों देते हैं? ये तो बहुत गलत बात है। उन्हें आज ही से डांट लगवाएं?
नहीं नहीं, डांटना मत। जब वो कसरत कराते हैं तब दर्द जरूर होता है, लेकिन बाद में शरीर फुर्तीला और तंदुरुस्त हो जाता है, बिल्कुल काका की तरह। और मैं भी चाहता हूँ कि मैं काका की तरह तगड़ा बनूं।
बलवंत, जिस तरह कसरत से बदन दुखता है लेकिन बाद में फायदा होता है, उसी तरह पढ़ाई कभी कभी उबाऊ लग सकती है, लेकिन हमारी बुद्धि को तंदुरुस्त बनाती है। एक बार अपनी पढ़ाई अच्छे से करके देखो, अपने अध्यापक जी की बात ध्यान से सुनो, फिर तुम्हें पता चलेगा कि पढ़ाई में कितना मजा है। हर दिन तुम्हें कुछ नया सीखने को मिलेगा। और जब तुम पढ़ लिख कर बहुत बड़े विद्वान बन जाओगे तो सब तुम्हारे पास आएंगे, सब तुम्हारी बात मानेंगे, फिर कितना अच्छा लगेगा। तो कल से पाठशाला जाओगे?
हाँ काकी, मैं जाऊंगा। मैं भी मेरा बस्ता लगा देता हूँ।
वाह, तुम पढ़ी लिखी तो नहीं हो, फिर भी बलवंत को इतनी आसानी से समझा दिया। दूध ठंडा हो गया होगा, जाओ जाकर भाऊजी को दे आओ।
जी। सच छुपाने का मतलब मैं अपने अस्तित्व को छुपा रही हूँ, और फिर इसी तरह रोज रोज डर के कैसे जीऊंगी?
साईं, सरकार कई बार पूछ चुकी है कि पाठशाला में नए शिक्षक की नियुक्ति कब होगी। मैंने आपके कहने पर जगह खाली रखी है, लेकिन जवाब नहीं दूंगा तो बात कहीं मेरी नौकरी पे।
श्रीकांत, ऐसा कुछ नहीं होगा। नई नियुक्ति बहुत जल्द होगी।
लेकिन साईं, कुछ तो इशारा दीजिए कि वो कौन है, कब आने वाला है।
वो शिरडी आ चुका है।
आपने उसे देखा भी है, बस इंतजार है कि वो खुद को देख पाए।
आपने ये कमरा, मैं रुमाल लेके आती।
नहीं, रहने दो। हाँ, तुम कुछ कह रही थी?
हाँ, आपने ये कमरा खाली क्यों कर दिया?
ताकि तुम्हारे सामान के लिए जगह बन सके। साईं ने मुझसे कहा था कि मैं तुम्हें अपने बराबर का स्थान दूं, तो मैंने सोचा उसकी शुरुआत ऐसे होनी चाहिए। मुझे पता है कि लड़कियों के पास ज़्यादा सामान होता है, इसलिए मैंने तुम्हारे लिए ज़्यादा जगह रखी है। इस कमरे में जो भी है वो अब तुम्हारा है, उतना ही जितना कि मेरा।
सब इतना प्यार दे रहे हैं यहाँ और मैं इनके साथ धोखा कर रही हूँ। अगर शिक्षा हमें अपने आप के लिए खड़ा होना ना सिखाए तो शिक्षित होने का क्या फायदा। मुझे इन्हें सच बताना ही होगा। अहो,
हाँ,
श्रीपाद, श्रीपाद जल्दी आओ।
बाबा, बाबा को क्या हो गया? देखो ना।
बाबा क्या हुआ? बाबा बाबा
बाबा क्या हुआ?
क्या हुआ मामन जी को?
समझ ही नहीं आ रहा है। बाबा की तबीयत कभी पूरी तरह ठीक ही नहीं होती है। पहले दो बार जब ऐसा हुआ था तो साई की उदी दी थी और तब ठीक हो गए थे, लेकिन आज ना साई की उदी है ना वैद्य जी की दवा।
मैं साई से उदी ले आता हूँ।
हाँ, जल्दी। रुकिए, लगता है इनका रक्तदाब कम हुआ है, उसमें अचानक ऐसा हो जाता है। साई से उदी लाने का समय नहीं है। तब तक अगर इनकी सांस नहीं आई तो मुश्किल हो सकती है। इनका इलाज हमें अभी करना होगा।
लेकिन दवा के बिना इलाज कैसे होगा? और अभी तो इनकी मर्ज का पता भी नहीं चला है।
मैं साई से उदी ले आता हूँ।
हाँ, जल्दी।
रुकिए, लगता है इनका रक्तदाब कम हुआ है, उसमें अचानक ऐसा हो जाता है। साई से उदी लाने का समय नहीं है। तब तक अगर इनकी सांस नहीं आई तो मुश्किल हो सकती है। इनका इलाज हमें अभी करना होगा।
लेकिन दवा के बिना इलाज कैसे होगा? और अभी तो इनकी मर्ज का पता भी नहीं चला है।
दादा आप इन्हें लेटा दीजिए, पीठ पर लेटा दीजिए।
बाबा बाबा बाबा।
मामन जी आप आंखें बंद करके लेटे रहिए। वहीनी आप पानी में थोड़ा नमक और गुड़ मिलाकर ले आइए।
लेकिन तुम्हें पक्का पता है ना तुम क्या कर रही हो?
हाँ बहनी आप ले आइए। मामन जी, मामन जी ये पी लीजिए, सब ठीक हो जाएगा।
बाबा बाबा।
बाबा आप लेटे रहिए, आराम कीजिए आप बाबा।
विनायक, मैं ठीक हूँ, अब ठीक लग रहा है।
लेकिन मामन जी, आपको अब थोड़ा परहेज करना होगा और आपके खाने पीने का ध्यान अब मैं खुद रखूंगी। और आप इन्हें रोज थोड़ा व्यायाम करवाइएगा, उससे रक्तदाब काबू में रहेगा।
राधिका, ये आज तेरे कारण ही बेहतर हुए हैं।
राधिका, कैसे किया तुमने?
हाँ राधिका, तुम तो पढ़ी लिखी भी नहीं हो।
ये तो हमारी 9वीं कक्षा के अध्यापक ने बताया था। शायद यही सही समय है इन्हें सच बता देने का। अब नहीं छुपाना चाहिए मुझे।
आएगा कैसे नहीं, शहर में रहती थी, जानकारी होगी इसे। इसके पढ़े लिखे होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम तो ऐसे पूछ रहे हो विनायक, जैसे इसने हमसे ये छुपा लिया हो ये मैट्रिक पढ़ी है। साईं हमेशा कहते हैं, जब राम जी हमें किसी चीज के लिए इंतजार करवाते हैं तो वो हमारे लिए कुछ बड़ा सोचते हैं। मुझे लगता है श्रीपाद की शादी देर से हुई क्योंकि हमारे नसीब में तुम जैसी बहू लिखी थी। हमारे अनपढ़ बेटे को शहर की लड़की मिली है, ये कोई इत्तेफाक की बात नहीं, राम जी की कृपा है।
आराम करिए।
राधिका सही कह रही है, आप चलिए आराम कीजिए।
बाबा आइए।
इनकी तबीयत ठीक हो जाए तब सच बताना चाहिए।
इंसान को लगता है कि सब कुछ वो तय करता है, लेकिन इंसान की तय की हुई बातें तब तक प्रत्यक्ष रूप नहीं ले लेती जब तक उनमें राम जी की मर्जी शामिल ना हो।
मैं समझा नहीं।
हम कल ही वापस बंबई जाएंगे, सामान बांध लो। मैंने एक बार तुम्हारी बात मान ली और साई से मिला, लेकिन कुछ नहीं हुआ। अब तुम मेरी बात मान लो और वापस चलो। हम कल ही वापस जाएंगे और शिरडी कभी वापस नहीं आएंगे।
नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना है, मुझे यहीं रहना है sai baba के पास। मैं ना बम्बई वापस जाऊंगी ना लंदन।
क्या हुआ साईं?
चलो मेरे साथ।
जैसा तुम कह रही हो कि राधिका ने बलवंत को पढ़ाई की अहमियत समझाई, और मैंने भी देखा उसने बाबा की बीमारी को समझा, उनका इलाज किया। इससे तो नहीं लगता कि वो पढ़ी लिखी नहीं है। रक्तदाब जैसी बात को समझना किसी अनपढ़ के बस में कहाँ है।
लेकिन वो झूठ क्यों बोलेगी? वो खुद पढ़ी लिखी होकर किसी अनपढ़ के साथ शादी क्यों करती? उसे तो शहर में कितने अच्छे लड़के मिल जाते।
वो तो है, श्रीपाद जैसे लड़के के लिए भला कोई क्यों इतना बड़ा झूठ बोलेगा और खतरा भी मोल लेगा।
मुझे लगता है हमको ज्यादा ही सोच रहे हैं। बाबा ने कहा था ना कि वो शहर की पली बड़ी है, हो सकता है उसे कुछ ज्यादा जानकारी हो, या फिर ये भी हो सकता है कि यही बीमारी उसके किसी रिश्तेदार को हो। और रही बात बलवंत को समझाने की, तो राधिका हमारे घर में नई है और बच्चे अक्सर नए लोगों की बातों से जल्दी प्रभावित हो जाते हैं।
शायद तुम सही कह रही हो।
अब चिंता छोड़िए, मैं आपके सर पे तेल लगा देती हूँ।
जो भी हो, हमें उसके बारे में सब कुछ समझने की कोशिश करनी होगी। तुम बस नजर बनाए रखो उस पर।
आप चिंता मत कीजिए।
द्वारका माई किधर थी? कोई भी नहीं दिख रहा है। रास्ता किससे पूछूं?
चिंता मत करो बेटी, मैंने तुम्हारा हाथ थाम लिया। तुम ठीक हो?
आपको देखते ही सारा डर चला गया।
लेकिन इतनी रात को अकेले क्यों बाहर निकली थी तुम?
मम्मा पापा मुझे shirdi से आपसे दूर ले जाना चाहते और मुझे आपसे दूर नहीं जाना।
तुम्हें उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है बेटी। जो एक बार मेरे पास आता है फिर कभी मुझसे दूर नहीं होता है।
लेकिन साई, मुझे अभी वापस बम्बई नहीं जाना, मुझे यही रहना है आपके साथ।
तो तुम्हें सिर्फ मालिक से प्रार्थना करनी थी, वो बच्चों का दिल कभी नहीं तोड़ता है। बेटी, अब तुम्हें वापस लौटना चाहिए। तुम्हें वहां नहीं देखकर तुम्हारे आई बाबा कितने परेशान होंगे। और तुम्ही ने मुझसे कहा था ना कि तुम्हारी सेहत कभी भी बिगड़ जाती है। इस तरह भागकर तुमने अपने आई बाबा को कितनी परेशानी में डाल दिया है। जरा सोचो बेटी, अगर ऐसे भागते हुए तुम्हारी तबीयत बिगड़ जाती तो तुम्हारे आई बाबा पे क्या बीतती।
मैं मम्मा पापा को दुख नहीं पहुंचाना चाहती। अब क्या करूं, उन्हें दुख पहुंचेगा, वो मुझसे नाराज होंगे।
जीवन में कभी भी कोई दुविधा हो, उलझन हो और तुम्हें नहीं पता हो कि तुम्हें क्या करना चाहिए, ऐसे में सिर्फ सत्य की राह पर चलो, वही सही रास्ता होता है।
बेटी, वापस चलकर अपने आई बाबा से सच कह दो, वो तुम्हें जरूर माफ करेंगे और तुम्हारा मन भी हल्का होगा।
सच?
दोबारा ऐसे कभी मत जाना याज़दीन। तुम्हें पता है कितना डर गए थे हम लोग।
मैं ऐसा फिर नहीं करूंगी मम्मी। और साई ने मुझे समझाया है कि मैंने जो किया गलत किया और उससे आप लोगों को बहुत दुख पहुंचाया मैंने।
आपकी वजह से मेरी बेटी की जान बची और उसे समझाने के लिए धन्यवाद।
मालिक कभी भी अच्छे लोगों के साथ बुरा नहीं होने देता है। आप याज़दीन का ख्याल रखिएगा,
हम ये दवा रोज याज़दीन को पिला रहे हैं।
तो फिर ये बहुत जल्द अच्छी हो जाएगी।
साई, पापा, अब अपनी साई के सामने वादा कीजिए कि आप मुझे यहाँ से कहीं नहीं लेकर जाएंगे।
राम जी भला करें। चलो श्रीकांत।
शुक्रिया पापा।
श्री, इसे सुला दो। साईं ने मेरी बेटी को बचाया और मैंने साईं से झूठ बोला, लेकिन मैं तो वही कर रहा हूं जो मेरी बेटी के लिए अच्छा है। साईं जितने भी अच्छे इंसान हो, वो वैद्य या डॉक्टर नहीं है। उन्होंने जो पानी दिया था उससे नुकसान होता, फायदा नहीं। हाँ, वो फकीर है, लेकिन याजदीन की बीमारी का इलाज उनके पास नहीं है, ये मैं जानता हूं।
जानते हो श्रीकांत, शरीर हो या सोच, दोनों की बीमारी को एक वैद्य ही ठीक कर सकता है। बस उस वैद्य की पहचान होना जरूरी होता है।
बलवंत, बलवंत रुक जा, रुक बलवंत, अरे बात तो सुन। बलवंत,
काकी आई को बोले ना मेरे पीछे ना भागे।
क्या हुआ वहीनी?
मैंने इसे कहा कि सुबह का समय पढ़ाई के लिए अच्छा होता है, लेकिन ये है कि बैठता ही नहीं है।
काकी कब से एक ही सबक पढ़ रहा हूँ, लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि बारिश कैसे होती है, इसलिए अब मैं और नहीं पढ़ना चाहता।
तो समझ में नहीं आएगा तो पढ़ाई छोड़ दोगे? हाँ, ये कहाँ की बात हुई? ऐसे करते रहोगे ना तो अनपढ़ रहोगे।
वहीनी, मैं बलवंत से बात करूं?
करो, कोई इसे समझाओ, कोई इसे पढ़ाओ। मैं तो तंग आ गई हूँ इस लड़के से।
चलो तुम्हारे काका के नहाने के लिए गर्म पानी निकालते हैं।
हाँ चलिए। इतनी वाह,
बताओ भाप कैसे आ गई इसमें?
चूल्हे की आग से जब पानी गर्म होता है उसमें से भाप निकलती है।
बिल्कुल ठीक कहा। इसी तरह हमारे नदी, नालों, समंदर में जो पानी होता है वो सूरज की गर्मी पाकर गर्म होता है और भाप बनकर उड़ने लगता है।
लेकिन वो भाप कहाँ है, दिखते क्यों नहीं?
वो क्या है?
बादल।
वो भाप उड़ते उड़ती ऊपर जाती है और बादल के रूप में जमा होने लगती है। और तुम्हें पता है बलवंत, ऊपर जो हवा होती है ना, वो बहुत ठंडी होती है, और जब वो ठंडी हवा उस भाप को लगती है तो जानते हो क्या होता है?
क्या काकी? बारिश, यही तो लिखा है किताब में। आपने तो मुझे बहुत अच्छे से समझाया काकी, मुझे समझ में आ गया। अब मैं इस सवाल का जवाब लिख पाऊंगा काकी, शुक्रिया।
विनायक आ गए तुम? बाबा की दवाई लाए?
हाँ आई।
आई, मैंने कहा था कि मामन जी की सेहत का ख्याल मैं रखूंगी, आप ये दवाई मुझे दे दीजिए, मैं उन्हें रोज समय पर दे दिया करूंगी।
राधिका, तू सच में कर पाएगी?
क्यों नहीं आई?
श्रीपाद, एक बहुत जरूरी काम है, तुझे जल्दी से तैयार होके गोदाम जाना है और तेरे अलावा ये काम कोई भी नहीं कर सकता है।
श्रीपाद, एक बहुत जरूरी काम है, तुझे जल्दी से तैयार होके गोदाम जाना है और तेरे अलावा ये काम कोई भी नहीं कर सकता है।
क्या काम है भाऊ?
शहर से बैलगाड़ी आनी है, उसमें सारी बोरियां लगवानी है तुम्हें। वो कुछ पैसे देंगे, वो रख लेना। मैंने सारा हिसाब किताब कर लिया है, लेकिन जब तक तेरा हाथ नहीं लगेगा कोई सौदा पूरा हो सकता है क्या?
मैं बस नहा के अभी निकलता हूँ भाऊ।
मैं बाबा को दवा दे देती हूँ। ये लीजिए मामन जी, आप दवाई ले लीजिए। मैं आपके लिए नाश्ता ले आती हूँ।
नहीं बेटी, ये दवाई लेने के बाद मुझे बहुत नींद आती है। अभी सो जाऊंगा, उठकर ही कुछ खाऊंगा।
लेकिन आई ने कहा है आपको ये दवाई दिन में 3 बार देनी है, मगर हर बार ऐसे नींद आना तो ठीक नहीं है।
पिछले कुछ साल से ऐसा ही हो रहा है बेटी, बीमारी पीछा ही नहीं छोड़ रही है और ये दवाई की वजह से कामकाज, बाहर आना जाना सब बंद हो गया है। समय से पहले काम से निवृत्ति लेनी पड़ी। विनायक नहीं होता तो पता नहीं कैसे संभलता सब।
ये कम रक्तदाब की बीमारी बंबई में हमारे पड़ोसी को भी थी, लेकिन दवाई से उनका कामकाज नहीं रुका।
विनायक, कुछ काम था?
हाँ बाबा, दुकान को बढ़ाने के लिए कुछ लोगों से मिलने जा रहा हूँ। कागज बन गए हैं, आप देख लीजिए एक बार।
कागज देख के मैं क्या करूंगा, तुझे जो ठीक लगे कर।
ठीक है बाबा।
साई, कल पाठशाला में अध्यापक जी ने महाभारत के बारे में बताया। उन्होंने बताया कि कैसे संजय को दिव्य दृष्टि मिली ताकि वो दूर से युद्ध को देख सके और धृतराष्ट्र को बता सके। कल मैंने घर पे वो सब कुछ याद किया, लेकिन आज भूल गया।
क्योंकि मानस, तुम उसे समझ नहीं रहे हो, सिर्फ याद कर रहे हो। और हम कोई चीज कितनी भी मेहनत से याद करें, एक ना एक दिन भूल ही जाते हैं। लेकिन अगर हम उसे एक बार अच्छे से समझ लें तो फिर वो कभी नहीं भूलते। तुम कक्षा के पाठ रटने के बजाय उन्हें समझने की कोशिश करो। समझकर विद्या ग्रहण करने से ही हम विद्या को अपने मन में संभाल कर रख सकते हैं।
वैसे साईं, दिव्य दृष्टि क्या होती है?
ये बताओ मानस कि तुम कहां तक देख सकते हो?
माधव काका के घर तक।
हर आम आदमी की नजर एक सीमा तक पहुंचती है, लेकिन जो उसके आगे देख सकता है उसकी दृष्टि दिव्य दृष्टि होती है। यानी जिसके पास दिव्य दृष्टि है वो दुनिया में कहीं भी क्या हो रहा है वो देख सकता है,
बम्बई में भी?
और तुम्हारे मन में भी।
साईं, पर वो तो इतनी पुरानी बात हो गई महाभारत की। क्या आज भी किसी को दिव्य दृष्टि मिल सकती है?
बिल्कुल मिल सकती है, सबको मिल सकती है, बस एक देवी की आराधना करके।
कौन सी देवी?
वही देवी जो सबको दिव्य दृष्टि देना चाहती है। उस देवी का नाम है शिक्षा, क्योंकि शिक्षा इंसान को सोचना सिखाती है, सब कुछ देखने समझने की ताकत देती है।
ये तो सच में आंख खुली नहीं रख पाए। क्या रक्तदाब के लिए ऐसी दवाई देना जरूरी है? फिर तो कोई भी कुछ काम कर ही नहीं पाएगा। साईं, इस घर में सब कुछ कितना अच्छा है, फिर मुझे अजीब क्यों लग रहा है, जैसे कहीं कुछ है जो सही नहीं।
राम जी भला करें। माई, आपके घर के पीछे जो धतूरे का पौधा लगा है, मुझे उससे एक फूल चाहिए।
धतूरे का फूल अभी लेकर आई साईं।
मन में साई के क्या है कौन जान पाए। ओम साई ओम साई ओम साई ओम साई ओम साई ओम साई ओम।
आओ, क्या हुआ इसे? दीपू,
दीपू बेटा आंखें खोलना। दीपू, दीपू
आंखें खोलना बेटा। दीपू,
ए दीपू बेटा उठना रे।
आओ चलो इसे साई के पास ले चलते हैं।
चलो चलो।
कहीं जाने की जरूरत नहीं है माई।
साई, देखिए ना मेरे बेटे को, इसका पूरा बदन नीला पड़ गया है।
क्या हुआ इसे? कैसे हुआ ये सब?
साई, यही जंगल के पास के मैदान में ये खेलने गया था। ये दोनों इसे उठाकर ऐसी हालत में यहाँ लेके आए। इन्होंने बताया कि खेलते खेलते इसने कोई जहरीला फल खा लिया है। लगता है उसी का जहर फैल गया है। कुछ कीजिए साई, कुछ कीजिए।
माई, एक पतीले में पानी ले आना जिसमें इसके तलवे डूब सके। इसे नीचे रख दो। अब बच्चे के पैर इसमें डुबा दो।
इसका मुंह खोलो।
पर साईं, धतूरे का फूल तो जहरीला होता है।
हाँ साई, धतूरे का फूल तो और नुकसान पहुंचाएगा।
shraddha, saburi, मुंह खोलो इसका।
ओ सबक सबूरी के ही जिसने सिखाए, उसी की परीक्षा के ये पल हैं आज आए। बदरा बुराई के ये जितने भी छाए, साईं मेरे अच्छाई का जल बरसाए। कष्ट जो अपार साईं हंस के उठाए। मन में साईं के क्या है कौन जान पाए।
दीपू,
अब कैसा लग रहा है?
ठीक हूँ।
जाओ बच्चे के लिए पानी लेके आओ।
अब अपने पैर बाहर निकालो।
साई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरे बच्चे की जान बचा ली।
बहुत बहुत धन्यवाद साई, बहुत बहुत धन्यवाद।
राम जी भला करें।
अंकुश,
जी मालिक,
बैलगाड़ी कब तक आएगी?
बस आती ही होगी।
ठीक है।
आपके लिए खाना लाई थी,
तुम इतनी दूर से खुद क्यों आई? किसी नौकर के हाथ भिजवा देती।
फिर मुझे आपको गर्म खाना खिलाने का सुख कैसे मिलता?
बैठो। झूठ नहीं बोलूंगा, लेकिन मैं चाहता था कि तुम ही खाना लेकर आओ। जिन लोगों की पत्नियां खाना लेकर आती हैं वो बहुत खुश नजर आते थे। मैं उनको देखकर सोचता था कि एक दिन मेरी पत्नी भी ऐसे ही। बाबा को दोपहर की दवाई दे दी।
जी।
बाबा बहुत अच्छे हैं, इसलिए नहीं कि वो मेरे बाबा हैं, क्योंकि वो बहुत नेक इंसान है, इसलिए उनकी सेहत का ख्याल रखना सबसे ज़रूरी है।
आप चिंता मत कीजिए, मैंने उनकी दवाई अपने पल्लू से बांध के रखी है ताकि मैं कभी ना भूलूं। आपके बाबा, उन्होंने अचानक से काम छोड़ दिया, आपको इसमें कुछ अजीब बात नहीं लगी?
लेकिन जब तबीयत ही साथ ना दे रही हो तो उनसे काम करवाना भी तो ठीक नहीं है ना। इसलिए दादा ने सारे काम की जिम्मेदारी ले ली। यहाँ तक कि वैद्य जी से मिलकर बाबा की दवाई भी उन्होंने शुरू की है।
कौन से वैद्य? आप जानते हैं उन्हें?
दिवाकर वैद्य। मैं उनसे मिला नहीं हूँ क्योंकि दादा खुद ही जाकर उनसे दवा लाने का काम करते हैं।
तो क्या मामन जी को देखने कभी घर नहीं आते वैद्य जी?
नहीं, वो शिरडी के बाहर रहते हैं। यहाँ तो किसी ने उनका नाम भी नहीं सुना है। पर दादा कह रहे थे कि वो जहाँ हैं वहाँ उनसे मिलने के लिए लोगों की भीड़ लगी रहती है, इसलिए वो बाबा को देखने नहीं आ सकते हैं।
ये कैसे वैद्य हैं जो मरीज को बिना देखे इलाज कर रहे हैं? आप लोग तो साईं को मानते हैं ना? sai baba ने तो कितनों के रोग ठीक किए हैं, उन्हें क्यों नहीं दिखाया?
दादा ने ही कहा था कि साईं की कृपा से हमें पहले ही कितना कुछ मिला है, तो हर बात के लिए उनको क्या परेशान करना। साईं ने हमें इस लायक बना दिया है कि हम किसी भी वैद्य को पैसे देकर इलाज करवा सकें, तो ऐसे में साईं का समय क्यों बर्बाद करना। ऐसे कितने लोग हैं जिनके पास पैसे नहीं है और उन लोगों के इलाज के लिए साईं को समय देना चाहिए, ना कि हम लोगों के। वैसे कभी जरूरत होती है तो साईं से उदी ले आते हैं।
बैलगाड़ी आ गई है छोटे मालिक, सामान रखवा दीजिए।
ठीक है,
आप खाना छोड़ के मत उठिए, सामान मैं रखवा देती हूँ।
ठीक है।
ये लीजिए, ये रही रसीद और ये पैसे। चलो भाई ला दो।
रसीद में तो 90 रुपए लिखे हैं और ये 150 रुपए हैं। कहीं गलती से ये लोग ने ज्यादा पैसे तो नहीं दे दिए? सुनिए,
जी
आपने पैसे गिने हैं?
सेठ जी ने गिन के दिए हैं, 50 बोरी के पैसे हैं।
रसीद में तो 30 बोरियां लिखी हैं, पर मैं इन्हें कैसे बताऊं कि हिसाब गलत है। इन लोग को पता चल जाएगा कि मैं पढ़ना लिखना जानती हूँ।
बहुत मेहरबानी केशव भाई, लेकिन आप रोज हमारे लिए खाना लाते हैं, इतनी तकलीफ क्यों?
आप साईं के मेहमान हैं, शिरडी के मेहमान हैं। आपके खातिर करना मतलब साईं की सेवा करना, शिरडी की सेवा करना।
शिरीन ठीक तो कहती है, यहाँ के लोग सच में अच्छे हैं, गांव भी अच्छा है, बस याजदीन का इलाज यहाँ नहीं हो सकता।
यासदीन,
याजदीन बेटा, याजदीन मेरी बात, याजदीन होश में आ जाओ बेटा। याजदीन
सोराब जी आप चिंता मत कीजिए, साईं सब ठीक कर देंगे। हम याजदीन को साईं के पास ले,
कुछ नहीं करेंगे आपके साईं, कुछ नहीं कर सकते हैं वो। हमें यहाँ आए हुए 10 दिन हो गए, क्या किया आपके साईं ने? आप कहते हैं साईं के दर्शन से भी उद्धार हो जाता है, यही मानते हैं ना आप? तो क्यों नहीं हो रहा है मेरी बच्ची का भला?
अगर नहीं हुआ तो इसके पीछे कोई कारण होगा, लेकिन भला तो जरूर होगा। वो कब होगा ये साईं ही तय करेंगे।
केशव भाई ये कैसी बात कर रहे हैं आप? ये कैसे भगवान है आप लोगों के जो एक छोटी बच्ची को पहले तड़पने देते हैं और फिर उसे ठीक करेंगे? मैं अब यहाँ एक पल भी नहीं रुक सकता। शिरीन, सामान बांध लो, हम आज ही बंबई वापस जाएंगे।
लेकिन आपने तो बोला था कि।
भूल जाओ मैंने क्या कहा था। अब मैं यहाँ वक्त बर्बाद नहीं करूंगा। मैं अभी जाता हूं और टांगा लेके आता हूं।
सोराब जी।
यासीन।
बोरियां रखवा दी?
हाँ, सारी बोरियां रखवा दी। ये लीजिए रसीद और ये पैसे।
ठीक है,
इतनी बड़ी गलती हिसाब में, लेकिन मैं बोलूँ तो कैसे बोलूँ? क्या ये सच में गलती है या?
राधिका, सारी बोरियां रखवा दी?
हाँ जेठ जी, एक बार हिसाब आप फिर से देख लीजिए। मेरे बाबा हिसाब को हमेशा 2-3 बार देखते हैं।
मैंने देख लिया है, तुम्हें देखना है तो तुम देख सकती हो।
कैसी बात कर रहे हो दादा, आपने देख लिया है मतलब हिसाब बिल्कुल सही होगा, वरना आपकी नजर से कुछ भी नहीं छुपता है।
राधिका, तुम घर जाओ, श्रीपाद और मैं खेत जा रहे हैं, बाद में आएंगे।
जी चलती हूँ।